नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार स्कूल न्यूज़ में। दोस्तों, ntpc और ग्रुप D छात्रों के लिए बहुत बड़ी खबर आ चुकी है और इन दोनों भर्तियों के छात्रों की सभी मांगें मान ली गई हैं और उसके लिए जो है ऑफिशियल नोटिस भी रेलवे भर्ती बोर्ड ने जारी कर दिया है। देखिए, इस नोटिस का सारांश क्या है ये मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहला पॉइंट है, 20 times unique candidates will be shortlisted with pay level wise for second stage computer based test CBT four CEN एक बटे दो हज़ार उन्नीस NTPC। ठीक है, मतलब ये है कि ntpc के CBT 1 के रिजल्ट में अलग-अलग 20 गुना बच्चों को क्वालिफाई किया जाएगा सेकंड स्टेज के लिए। ठीक है, पहली तो इसमें न्यूज़ ये है। दूसरा पॉइंट ये है कि the candidates already announced qualified will continue to remain qualified. जो छात्र ऑलरेडी क्वालिफाइड हैं तो वो क्वालिफाइड रहेंगे, उनको कोई दिक्कत नहीं है। अगला पॉइंट है, the list of additional candidates getting shortlisted will be notified at each pay level. ठीक है, तो अलग-अलग पे लेवल पर जो लेवल 2 है, लेवल 3 है, लेवल 4 है, लेवल 5 है, है ना, और लेवल 6 भी है, तो अलग-अलग पे लेवल पर और अधिक छात्रों के लिए एक लिस्ट जारी की जाएगी। मतलब उसी लिस्ट में जो लिस्ट पुरानी थी उसमें और छात्रों को ऐड किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, इसमें देखिए जो मुख्य बात है मैं उन-, उन्हें कर लेता हूं। CEN RRC एक बटे दो हज़ार उन्नीस level first will be a single stage exam, there will be no second stage CBT। दोस्तों ये जो पॉइंट है ना, ये पॉइंट है ग्रुप D के छात्रों के लिए। जो ग्रुप D की भर्ती है उसमें CBT 2 कराने की बात थी, वो अब नहीं होगा, इसमें केवल एक ही एग्जाम होगा। ठीक है ना। अच्छा दोस्तों आगे आ जाते हैं। अब देखिए, schedule tentative of CEN एक बटे दो हज़ार उन्नीस NTPC and group D, revised result of all pay levels to be declared by the first week of April 2022। मतलब अप्रैल के प्रथम सप्ताह में ntpc CBT 1 का रिवाइज्ड रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, सेकंड पॉइंट है, second stage CBT for level 6 to be held in May 2022। मतलब इस-, इसका जो ntpc का मेंस होगा वो आपका मई 2022 में कराया जाएगा। ठीक है, अगला पॉइंट है, second stage CBT for other pay level to be conducted after giving a reasonable gap. देखिए इसमें देखो दोस्तों मुख्य बात लिख रही है कि जो लेवल 6 की पोस्ट है उनका जो CBT होगा 2 ntpc का वो तो मई में होगा, लेकिन जो बाकी लेवल हैं लेवल 2 3 4 5 उन सभी का CBT 2 जो होगा उसके लिए एक रीजनेबल गैप दिया जाएगा। ठीक है ना, मतलब कुछ गैप के बाद होगा।
It has been decided to follow revised methodology with special conditions for conduct of CBT for level 1 due to elimination of second stage CBT. दोस्तों ये वही बात लिखी है, ग्रुप डी में आपका सीबीटी 2 नहीं होगा, केवल सीबीटी 1 के आधार पर सिलेक्शन मिलेगा। दोस्तों इसमें आगे क्या लिखा है, hence CBT for level 1 is planned to be held tentatively from July 2022। मतलब ग्रुप डी का जो एग्जाम होगा, रिटन एग्जाम, जिसमें केवल एक ही सीबीटी होगा, वो आपका जुलाई में कराया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये सारी की सारी बातें छात्रों के पक्ष में हैं। जितनी मांगे छात्रों ने रखी थी वो सारी की सारी मांगे रेलवे भर्ती बोर्ड ने मान ली हैं। अब आपका ना तो इसमें सीबीटी 2 होगा ग्रुप डी में, और ntpc में जो है 20 गुना अलग-अलग छात्रों को लिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ग्रुप डी और ntpc सभी छात्रों को मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई, और आप खूब मेहनत करें और आपका इसमें सिलेक्शन हो, मैं ऐसी कामना करता हूँ। ठीक है दोस्तों, यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।